NewsClick की तरफ से आप सबको सलाम। आप सबका मीडिया पर खरी खरी प्रोग्राम में इस्तकबाल है। मेरा नाम है भाषा। इस कार्यक्रम के लिए मैं हूँ खबरची भाषा। खबरची यानी जो सबकी खबर ले और सबकी खबर दे। इस कार्यक्रम में हमारी कोशिश रहेगी मीडिया की पड़ताल करने की। मीडिया ने क्या खबर दिखाई और क्या नहीं दिखाई, इसकी छानबीन करने के साथ साथ हम उतरेंगे थोड़ा गहरे। अगर मीडिया में कोई खबर दिखाई जाती है तो इसके पीछे वजह क्या है, और ठीक उसी तरह से अगर कोई खबर नहीं दिखाई जाती तो इसके मायने क्या हैं। आखिर यह कौन तय करता है मीडिया में कि क्या खबर है, क्या जनता तक पहुंचनी चाहिए और क्या नहीं पहुंचनी चाहिए। कि जो खबर असल में होती है, जिसका ताल्लुक देश के मेहनतकश गरीब जनता से होता है, नौजवान से होता है, अल्पसंख्यक से होता है, आदिवासी दलित से होता है, महिला जुड़ी होती है, उसके बारे में बड़े और प्रभावशाली, जिसे कहते हैं कॉरपोरेट मीडिया, को दिलचस्पी नहीं होती है। आज जो बात बहुत परेशान कुन है वह है मीडिया को एजेंडा सेट करने के एक औज़ार के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है। और इस तरह से जो स्टूडियो हैं, न्यूज़ स्टूडियो, वह एक छद्म युद्ध गृह में तब्दील हो जाते हैं। शाम तक सबके प्राइम टाइम राष्ट्रीय महत्व के मुद्दे को समर्पित हो जाते हैं।
पात्रा साहब कान पकड़ के माफी मांगिए।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत मैं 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 बहुत मैं बिल्कुल बिल्कुल अच्छी बात, बहुत अच्छी बात।
डॉक्टर संबित पात्रा साहब कान पकड़ के माफी मांगिए। आपने रिजवान को राम भक्त नहीं कहा, आप कान पकड़ के माफी मांगिए।
अखबार, वेबसाइट सब इस अंधी दौड़ में शामिल नज़र आते हैं। इस सिलसिले में हम बात शुरू करेंगे अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय एएमयू को लेकर मीडिया में जो कवरेज हो रही है उस पर गौर फरमाएंगे। आप सबको याद है पिछले कुछ समय से अखबार, मीडिया चैनल, यहाँ तक कि जो वेबसाइट्स हैं वहाँ पर एएमयू को बहुत ख़ास ढंग से टारगेट किया जा रहा है।
It is not just the photo, it is the thought process attached to the picture which is absolutely ridiculous, which is absolutely appalling, which gives us, in fact, I would say goosebumps to think that this is the thought process going on in one of the premier institutes of the country.
Shafi Kidwai, Professor Shafi Kidwai.
This is shocking.
कुछ समय पहले बिल्कुल अलग ढंग से, अलग परिप्रेक्ष्य में जेएनयू को टारगेट किया गया था, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय को दिल्ली में। इस समय एएमयू निशाने पर है। ऐसा दिखाया जा रहा है जैसे मानो अभी अभी जो पूरा का पूरा छात्र संघ वहाँ पर आंदोलित है, जिसके साथ में अध्यापकों का, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के अध्यापकों की एक लंबी चौड़ी टीम साथ खड़ी हुई है, वह सारे के सारे लोग देश हित की बात करने को तैयार नहीं हैं। सारी कोशिश हो रही है एएमयू को मिनी पाकिस्तान दिखाने की, और इसकी वजह जो बताई जा रही है वह यह है कि छात्र संघ के हॉल में मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर लगी हुई है। सारा बवाल इसी नाम पर काटा जा रहा है। अगर आप अखबार उठा के देखें तो अखबार में अचानक ही जिन्ना के पक्ष में और विपक्ष में लेख लिखे जा रहे हैं। मानो 2018 में भारत में सबसे बड़ा मुद्दा जिन्ना है। जिन्ना का भूत पूरे मीडिया पर तारी है। वजह क्या? वजह इसकी कर्नाटक चुनाव है? क्या इसकी वजह हिंदू मुस्लिम के ध्रुवीकरण करने की साजिश है? आखिर क्या वजह है कि एक फोटो जो वो आज़ादी से पहले छात्र संघ के हॉल में लगी हुई है, वह बाहर निकल आ जाती है और उसका जिन पूरे देश भर में छा जाता है। पूरा मामला शुरू होता है जब अलीगढ़ के भाजपा के सांसद सतीश गौतम एक पत्र लिखते हैं। इसी ठीक इसी समय जब भी विवाद लिखा जाता है, जब पत्र लिखा जाता है, उससे पहले पत्र लिखा जाता है कि अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में RSS की शाखा लगनी चाहिए, जिसको लेकर तगड़ा विरोध होता है। उसके बाद जिन्ना के फ़ोटो को लेकर पत्र लिखा जाता है, जिसे सुब्रमण्यम स्वामी तक ट्वीट करते हैं और बाकी सारी माँ बीच बीच में आता है सारी चीज़ें। ये उस समय की बात है जिस समय छात्र संघ पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी को सम्मानित करने जा रहे हैं। कार्यक्रम तय है उनका, वो वहाँ पहुँचते हैं। उनके पहुँचने के और कार्यक्रम शुरू होने के कुछ ही घंटे का अंतर है और इस बीच वहाँ पर कुछ लोग अचानक ही बिल्कुल जहाँ पे टिके हुए हैं हामिद अंसारी जी, उसके पास तक पहुँचते हैं और उन पर हमला करने की कोशिश करते हैं, नारे लगाते हैं, आपत्तिजनक भाषा में इस्तेमाल करते हैं।
होता क्या है कि ढाई बजे करीब कुछ फ्रिंज एलिमेंट्स आते हैं, जिस जो गेट गेस्ट हाउस नंबर तीन में हमारे वाइस वाइस प्रेसिडेंट रुके थे, उनके सुरक्षा पे सेंध लगती है। तो इस पूरे मुद्दे को आप देखिए तो ये वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो आ रहे थे, उनकी सुरक्षा पे सेंध लगाने की कोशिश थी, लेकिन इसको किस तरह इन्होंने जिन्ना वाला मुद्दा दिया।
वहाँ पे जो एफआईआर कराने बच्चे गए, जो स्टूडेंट्स गए, उन्होंने कहा, जो पूरे के पूरे अध्यापक हैं उन्होंने कहा, वहाँ के जो पीआरओ हैं वह कह रहे हैं कि इस तरह की एक कोशिश होती है हामिद अंसारी जी पर हमला करने की, जिसे छात्र संघ और बाकी के लोग वहाँ पे नाकाम करते हैं।
हम उनसे ये कहते हैं कि जो लोग भी यहाँ आए हैं, वीडियो फुटेज अवेलेबल है ऊपर, आप फुटेज के आधार पर उन लोगों को अरेस्ट कीजिए और उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई कीजिए।
हमने बहुत उनसे कहा, आधे घंटे का टाइम दिया, कुछ नहीं हुआ। फिर एक घंटे का टाइम दिया, कुछ नहीं हुआ।
जब वे एफआईआर कराने जा रहे हैं, उन पर हमला होता है, उन पर पुलिस लाठीचार्ज करती है, आँसू गैस छोड़ती है। तब तक ये मामला हामिद अंसारी की सुरक्षा से जुड़ा हुआ है, ध्यान दीजिए, तब तक ये सारा मामला यहाँ जुड़ा हुआ है। यहाँ पर जिन्ना को लेकर कोई मामला तब तक नहीं सामने आता है, न छात्र संघ की तरफ से आता है, ना जो हमलावर हैं, जो भाषण लगातार नारे लगा रहे हैं, वो भी वहाँ पे नहीं बोलते हैं। लेकिन हमला तगड़ा होता है, जो पुलिस का लाठीचार्ज है वो बहुत तगड़ा होता है, जिसमें बहुत ज़्यादा बड़ी संख्या में छात्र घायल होते हैं, अध्यक्ष घायल होता है और इसको लेकर तमाम चीज़ें ऑन रिकॉर्ड हैं। मतलब ये कोई बात ऐसी नहीं है कि उसके लिए कोई तफ्तीश करने की बात है, वो सारी चीज़ें सामने हैं। छात्र संघ इस पर विरोध दर्ज कराता है, एफआईआर सही ढंग से और उन दोषियों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग करता है, जिस पे कार्रवाई नहीं होती है पहले पकड़ा जाता है और उनको छोड़ दिया जाता है। यहाँ तक ये सारा मामला ऐसा लगता है कि कुछ लोग आए हैं और कुछ लोगों ने हमला करने की कोशिश की, उनके खिलाफ सही ढंग से पुलिस ने कार्रवाई नहीं की और उनको छोड़ दिया गया। इससे पूरा का पूरा एएमयू प्रशासन, जो वहाँ के टीचर्स हैं, वो बहुत उद्वेलित होते हैं। उन्हें लगता है कि ये सही रवैया नहीं है और वे छात्रों के साथ खड़े होते हैं। ध्यान देने की बात है कि ऐसा एएमयू के इतिहास में पहली बार होता है जहाँ पर अध्यापक खुद रैली निकालकर जाते हैं जिला प्रशासन के पास और मांग करते हैं कि एक न्यायिक जांच होनी चाहिए, किसी भी सिटिंग हाई कोर्ट जज के समयबद्ध मांग होनी, जांच होनी चाहिए और दोषियों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ये जो छात्रों का आंदोलन चल रहा है इसको व्यापक समर्थन मिलता है। इसके बारे में छुटपुट खबरें आती हैं, खबरों में कवरेज होती है, लेकिन जो बड़ी खबर है, ध्यान दीजिए कि बड़ी खबर बनी रहती है जिन्ना, जो कि अभी तक के जितना घटनाक्रम है उसमें एक बड़ी खबर के तौर पे उभरता नहीं है। एक सेक्शन है जो बोल रहा है कि जिन्ना की जो फोटो लगी है उसे हटाना चाहिए, लेकिन जो छात्र उतरे हुए हैं हज़ारों के हज़ार तादाद में, उनकी मांगे बिल्कुल फ़र्क हैं। उनके पक्ष में जो सैकड़ों की तादाद में टीचर्स उतरे हुए हैं उनकी मांगे बिल्कुल फ़र्क हैं, लेकिन वे एक बड़ा बड़ी खबर नहीं बनते। उसको लेकर मीडिया में बहुत बड़ा विमर्श नहीं होता, जबकि होना चाहिए था, क्योंकि हमारे पास ये नज़ीर है कि किस तरह से जेएनयू में हुआ, किस तरह से डीयू में हुआ, किस तरह से बीएचयू में हुआ। लेकिन अगर आप मीडिया को उठा के देखेंगे तो मीडिया के लिए आज की तारीख तक सबसे बड़ा मुद्दा बना रहता है जिन्ना, और ऐसा लगता है कि पूरा का पूरा एएमयू प्रशासन, जिसमें कई मीडिया घराने तो खुलकर बोलते हैं कि वो मिनी पाकिस्तान बना हुआ है, एंकर्स तक बोलते हैं, तो ये एक जो पूरी कोशिश है एएमयू को एक ख़ास धर्म के साथ, एक राष्ट्र विरोधी नेचर के साथ जोड़ के खड़ा करने की, उसमें मीडिया एक अहम भूमिका निभाते दिखाई देता है और यह बेहद चिंताजनक है। और ये अचानक ही नहीं होता। मुझे लगता है कि हमें ये भी सोचना चाहिए कि जेएनयू को जिस तरह से देशद्रोही, एंटी नेशनल घोषित करने की कोशिश की गई थी, जिस तरह से फेक वीडियोस चले थे जिसमें मीडिया के एक हिस्से ने पूरी लामबंदी दक्षिणपंथी ताकतों के साथ दिखाई दी, जहां पे नारे लगाते हुए लोग तथाकथित तौर पे दिखाई दिए, जो कि बाद में पूरे की पूरा फर्जी पाया गया। कन्हैया और बाकी तमाम लोगों को वहां पे उत्पीड़ित किया गया।
Now, Omar, remember this. You, you, I'm talking about you.
And I would want to answer you.
I'm talking about you. And I'm talking about Lenin.
I would want to answer you.
And I'm talking about Ishan. You are more dangerous to this country than Maoist terrorists. I wonder, I wonder, I wonder, I wonder who is funding you.
That shows, that shows the state of, which shows this government is of Thank you.
Omar, stop. Omar, stop, and now you will have to stop and, and hear me, otherwise I'm going to cut your audio off if you don't stop.
Omar, Omar. Government does not want to come out, which shows the desperation of this government, which shows the isolation of this government.
The point is simply this. The point is this, someone's got to call your, someone's going to call your bluff, and we are calling your bluff tonight.
This is a young man, Rohit Vemula, on civil 20 hanging.
Someone's going to name you as anti-national, and I'm naming you as anti-national tonight.
BJP MPs,
तो अगर उसको याद करिए तो वहाँ पर जेएनयू को उस समय की जो राजनीतिक ज़रूरत थी उस हिसाब से भाजपा, संघ और उनके जो तमाम एक हज़ार संगठन हैं दक्षिणपंथी उग्र हिंदू विचारधारा वाले, वे उस समय जेएनयू को कोशिश कर रहे थे मीडिया के ज़रिए एंटी नेशनल दिखाने की, और आज बीएचयू के बाद वे कोशिश कर रहे हैं अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय को पाकिस्तान से जुड़ा हुआ दिखाने की, दिखाने की कि वो देश हित के लिए काम नहीं कर रहे, वह जिन्ना के साथ हैं। अब आप सोचिए कि यह मुद्दा कर्नाटक में जो चुनावी समर चल रहा है वहां पर प्रतिध्वनित होता है, वहां पर सुनाई देती है इसकी आवाज़। कहाँ अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, कहाँ कर्नाटक में चल रहा चुनाव, लेकिन दोनों में क्या रिश्ता और क्या टाइमिंग है।
हमें तय करना होगा, हमें राष्ट्रवादी सरकार चाहिए या जिहादी समर्थक सरकार चाहिए, तय करने की समय।
लेकिन अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में ऐसा लग रहा है कि जिन्ना का राज है, वहाँ जिन्ना की तस्वीर लगी हुई है, ऐसे शख्स की तस्वीर लगी हुई है जो बंटवारे के लिए जिम्मेदार है।
मैं इस बारे में स्पष्ट कर दूं कि देश जिन्ना जैसे लोगों को या जो लोग देश के बंटवारे के लिए जिम्मेदार हैं उनको सम्मान नहीं दे सकता।
और मीडिया किस तरह से वहाँ दिखाता है कि उसको लेकर लोग वहाँ पे बहुत आक्रोशित हैं। एएमयू का वीडियो चल रहा है और ऐसा वीडियो चल रहा है जिसमें भारत विरोधी बातें चल रही हैं, और तमाम लोगों से, नेताओं से वहाँ पूछा जाता है अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के बारे में। तो ये सब चीज़ें अनायास नहीं हैं कि जो ध्रुवीकरण भाजपा और भाजपा सरीखी पार्टी को कर्नाटक के चुनाव में मदद पहुंचाएगी, हिंदू मुस्लिम का जो डिवाइड भाजपा करना चाह रही है, जो उससे चुनावी फ़ायदा लेना चाह रही है, उसमें एएमयू का जो पूरा का पूरा प्रकरण है वो एक आप कहिए कि एक तरह से औजार के तौर पे इस्तेमाल होता है, एक उसका माध्यम बनाया जाता है। तो एक तो ये हमारे पास सिलसिला है कि जो विश्वविद्यालय या जो संस्थान सीधी टक्कर देते हैं या जहाँ पर जो उग्र हिंदू विचारधारा वाले संगठन हैं, जो छात्र संगठन हैं, वो बहुत ज़्यादा अपनी पैठ नहीं बना पाते, तो उनको एक विलेन के तौर पे दिखाना, उनको देश के हित में ना दिखाना, सब्सिडी का से फ़ायदा किनको हो रहा है, इस तरह की पूरा एक परसेप्शन बिल्डिंग, एक धारणा का निर्माण मीडिया करता दिखाई दे रहा है। और मुझे लगता है कि हम सबको इस बारे में बहुत गंभीरता से सोचने और सवाल उठाने की ज़रूरत है, जो हम इस कार्यक्रम के तहत उठाने की कोशिश कर रहे हैं। अब आइए अगर कर्नाटक चुनाव की कवरेज को पर बात करें। कर्नाटक में चुनाव चल रहे हैं और कर्नाटक में जो चुनाव चल रहे हैं उसकी कवरेज भी बहुत दिलचस्प है। समर है, चुनावी समर है, सारी पार्टियां उतरी हुई हैं, उनके अपने अपने एजेंडे हैं, अपने अपने सवाल हैं, टॉप नेता उतरे हुए हैं, प्रधानमंत्री से लेके देश के कई मुख्यमंत्री तक उतरे हुए हैं भाजपा की तरफ से, और उधर कांग्रेस की टीम है, उधर देवगौड़ा की टीम है, अलग-अलग लोग हैं। लेकिन अगर आप कवरेज उठा के देखिए, कवरेज में आपको दिखाई देगा कि भाजपा, प्रधानमंत्री अमित शाह जो भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और उनकी जो पूरी टीम है, इसको लेकर मीडिया कितना संवेदनशील है। एक छोटी-छोटी सी बात, एक छोटा सा जुमला, एक किसी के साथ जाके खाना खाना, किसी को हार पहनाना, किसी समारोह में जाना, ये सारी चीज़ें मीडिया इस तरह से दिखा रहा है जैसे मान लो वह उसका अपना कवरेज हो।
पीएम नरेंद्र मोदी आज कर्नाटक में अपने तूफानी चुनाव प्रचार की शुरुआत करेंगे। पांच दिन में प्रधानमंत्री ताबड़तोड़ पंद्रह रैलियां करने वाले हैं।
अपनी रैलियों से चुनाव का मूड बदल देने वाले नरेंद्र मोदी।
भारत माता की।
बाकी जो विपक्षी पार्टियां जिन मुद्दों पे बात कर रही हैं, मीटिंगें कर रही हैं, रैलियां कर रही हैं, उनकी कवरेज में, जो कि अभी इस समय वहाँ पर सरकार में भी कांग्रेस की सरकार रही है, तो उन दोनों के कवरेज में आपको इतना अंतर दिखाई देगा कि ऐसा लगेगा कि मीडिया की पूरी की पूरी टीम एक खास दल के साथ ही घूमी जा रही है।
ये इतना बायस क्यों? इस तरह का कवरेज क्यों? क्या हम जो बड़ी धारणा बनाने की एक पूरी फैक्ट्री चल रही है, परसेप्शन बिल्डिंग की जो फैक्ट्री चल रही है, और ख़ास तौर से 2014 के बाद से धारणा बनाना एक अलग से उद्योग हो गया है, परसेप्शन बिल्डिंग एक अलग से इंडस्ट्री हो गई है जिसमें तमाम तरह के लोग शामिल हैं, तमाम तरह के लोग इसमें अपनी सेवाएं दे रहे हैं। यह धारणा बनाना ज़मीन की हकीकत से लोगों को दूर करने की बात है, जो नहीं है उसके बारे में धारणा बनाना, एक माहौल बनाना कि इनकी तो सरकार आएगी, इसके लिए तमाम तरह के पोल्स हो रहे हैं जिनमें बताया जा रहा है कि लोग ऐसा सोच रहे हैं, लोग वैसा सोच रहे हैं, उसको लेकर अलग से बहस हो सकती है, हो ही रही है। लेकिन अगर कोई इवेंट हो रहा है, अगर कोई रैली हो रही है, अगर लोग विरोध में उतर रहे हैं, अगर लोग कुर्सियां तोड़ रहे हैं किसी रैली में, तो क्या उसे मीडिया दिखा रहा है उसी तरह से? शायद नहीं। और मुझे लगता है कि यह एक ऐसा सवाल है जो हमेशा हमें यह बताएगा कि मीडिया कहाँ खड़ा है। चलते चलते एक घटना का जिक्र मैं यहाँ और करना चाहूँगी और जो मेरे दिल के बहुत करीब है और मुझे लगता है उस पर चर्चा ज़रूर होना चाहिए। हम देश की राजधानी दिल्ली की बात कर रहे हैं और उसमें भी एक पांच सितारा होटल की, खान मार्केट में होटल ताज। कुछ दिनों पहले वहाँ के सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में जहरीली गैस का रिसाव हुआ। एक एक करके पांच लोग अंदर जाते हैं, पांचों लोग उस जहरीली गैस की चपेट में आते हैं। और यहाँ ध्यान दीजिए, चमचमाता होटल है, उस चमचमाते होटल में देश के कानून के हिसाब से जो बुनियादी चीज़ें होनी चाहिए सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में, जो चेक होने चाहिए, जो सेफ्टी गियर होने चाहिए, किसी भी व्यक्ति का वहाँ उतरना मना होना चाहिए 2013 के कानून के बाद, 2014 के सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद, ऐसा कुछ नहीं होता है वहाँ पर। एक के बाद एक लोग उतरते हैं और उनमें से दो लोग अपनी जान गंवा देते हैं। इसे लेकर पूरे मीडिया में अभूतपूर्व शांति है, खामोशी है। छुटपुट छुटपुट खबर अंग्रेजी के कुछ अखबारों में आपको देखने को मिल जाएगी और उसमें भी पक्ष होटल का ज़्यादा है कि वहाँ लगा कि पहले बिजली, जैसा कि लोग बताते हैं कि पहले बिजली का करंट आ गया होगा, ये आ गया होगा, तमाम तरह की बातें होंगी। लेकिन देश की राजधानी में पांच लोग पांच सितारा होटल में सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में जहरीली गैस से पीड़ित होते हैं, दो लोगों की जान जाती है, इस पे कोई चर्चा हमें मीडिया में नहीं दिखाई देता है। ये जो एक क्राइम है, जो एक कास्ट बेस्ड क्राइम है, इस पे मीडिया पूरी तरह से अनदेखी करता है। आखिर क्या वजह है कि देश में पिछले दो सालों में 2000 से अधिक लोग जान गंवा चुके हैं सीवर और सेप्टिक टैंक में, लेकिन मीडिया के लिए यह एक खबर नहीं बनता। क्या सिर्फ इतना इसलिए क्योंकि मरने वाले दलित समुदाय या पिछड़े समुदाय के हैं? मुझे लगता है यह एक ज़रूरी सवाल है जो मीडिया की पक्षधरता, कि जनता के सवाल, जनता से जुड़े जो मुद्दे हैं उनके बारे में मीडिया कैसे देखता है, हमें उठाना और हमें बोलना ज़रूरी है। न्यूज़ क्लिक के साथ बने रहने के लिए शुक्रिया। उम्मीद है खबरों पर खरी खरी आपको पसंद आई होगी। जो सवाल हमने उठाए वो आपके जहन में भी होंगे और बहुत दूर तक आपके साथ और लोगों तक पहुंचेंगे। आज बस इतना ही। अब दीजिए इजाज़त। शुक्रिया।